पता नहीं मुझे कहाँ से शुरू करना चाहिए, क्योंकि हमारी बहुत सारी समस्याएं हैं और समस्याएं बढ़ती ही जा रही है और हम हताश हैं, परेशान हैं, क्योंकि हम इन समस्याओं को सुलझा नहीं पा रहे। हमारी बहुत सी समस्याएं हल नहीं हो पा रही, बढ़ती ही जा रही है। इंसान ने हर सदी में कई प्रक्रियाएं करके देख ली, कई तकनीकों का इस्तेमाल हमने करके देखा। हमने इंसान को पूर्ण विकसित, पूर्ण शांत प्रिय बनाने के लिए समाज में कई तरीके अपना के देख लिए और समाज में लोगों की ज़िंदगी सुधारने के लिए सारे बंधन भी हमने लगा के देख लिए। एक अच्छा समाज बनाने के लिए हमने बहुत सारे सिस्टम भी लगा के देख लिए, बहुत व्यवस्था हमने बनाने की कोशिश की, दर्शन शास्त्र, तंत्र की प्रणालियाँ हमने सब इस्तेमाल करके देखा, लेकिन मानव समस्या वही के वही है। दुख, पीड़ा इंसान के जीवन से विदा होने के बजाय और बढ़ गई। हमने गुरुओं का, साधुओं का अनुकरण किया, उन्होंने बताई बातों पर हम चले, हमने धर्म गुरुओं का सुना, बड़े-बड़े राजनेताओं को भी हमने सुन के देख लिया और हम हमेशा कोई सूत्र की तलाश में रहते हैं कि हमें कोई सूत्र मिल जाए, कोई फॉर्मूला, कोई रेडीमेड सूत्र हमें चाहिए जिससे हम जीवन की सारी समस्याओं को, जीवन में आने वाले सभी दुखों को, परेशानियों को, पीड़ा को, जीवन की तन्हाई को मिटा सके, हम इस बवंडर से बाहर आ सके, इससे पूरी तरह आज़ाद हो सके। तो इसमें सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम कोई फिलॉसफी यानी कि दर्शन की बात नहीं कर रहे। जिस दर्शन को, फिलॉसफी को आप आमतौर से फिलॉसफी समझते हो, वो फिलॉसफी नहीं।
क्योंकि जो सत्य है उसे शब्दों में कहा नहीं जा सकता, केवल शाब्दिक अर्थों से इसे समझा नहीं जा सकता। और जो शब्दों में कैद है, जो शब्दों के दायरे में रहकर कहा गया है या लिखा गया है, वह वह वो नहीं है जिसकी हमें तलाश है। हमें इसे समझना होगा। यह इतना आसान नहीं है कि मैं आपके सामने कुछ बोलूं और आपको ये समझ आ जाए, आपको सुन के ही इसका अनुभव हो या आपका जीवन बदल जाए, परिवर्तन हो जाए। नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन साथ-साथ इसे समझने के लिए, सत्य को समझने के लिए आपको कोई निर्धारित समय लगता है, कुछ थोड़ा समय लगता है या बहुत समय लगता है, ऐसा भी नहीं है। या कोई प्रशिक्षण पाकर आपको यह मिल जाएगा, ऐसा भी नहीं। ऐसा नहीं है कि सत्य या प्रेम या परमात्मा, भगवान, जो भी आप इसे नाम देना चाहते हो, वो कहीं दूर नहीं है कि उसे पाने के लिए आपको कोई लंबा सफ़र तय करना पड़ेगा और फिर सही समय पर आप उसे हासिल कर लोगे, पा लोगे। नहीं, ऐसा भी नहीं है। या किसी चीज़ पर विश्वास कर लेने से, ईश्वर को मान लेने से, या तंत्र मंत्र पढ़कर, पूजा विधियाँ करके, या उपवास करके, तपस्या करके वो आपको प्राप्त होगा, ऐसा भी नहीं है। इन सब के बजाय अगर आप में ऐसी क्षमता हो या ऐसी क्षमता आप जुटा सको कि जिसमें आप हर चीज़ को पूरे पूरे देख सकते हो, आप कोई भी चीज़ को पूरा देखने में काबिल हो पाए, सक्षम हो पाए, आपको अवलोकन की कला सीखने की ज़रूरत है। यानी कि किसी भी वस्तु को, अपने जीवन को, अपने आप को, अपने भीतर आने वाले हर विचार को, हमारे भीतर उठने वाले हर भाव, चाहे वो प्रेम हो या घृणा, खुशी हो या तन्हाई, या फिर कोई वासना या कुछ बड़े बनने की इच्छा हो, आपका पूरा जीवन, ये धरती, ये चांद सितारे, यह फूल, पक्षी, प्राणी, यह बाहरी संसार और आपका भीतरी संसार, बाहर और भीतर की हर चीज़ बारीकी से, बहुत बारीकी से, अपने पूरे ध्यान के साथ हर चीज़ को शुरू से एक नई दृष्टि से देखना होगा। केवल इन आँखों से नहीं, बल्कि अपनी पूरी ऊर्जा से, पूरे ध्यान से हर चीज़ की पड़ताल, खोजबीन करनी होगी। जब आप मुझे सुनते हो तो केवल शब्दों को सुन के कुछ समझ नहीं पाओगे। शब्दों के, भाषा के, वाक्य के पीछे छिपे समझ को पकड़ना होगा। शब्दों के पीछे छिपे अर्थ को समझना होगा। आपको इसका अनुभव होना चाहिए, आपको इसका बोध होना चाहिए। सिर्फ सुनना काफ़ी नहीं है। केवल शब्दों पर या भाषा पर अटके मत रह जाना, क्योंकि केवल शब्द तो मरे हुए हैं, लेकिन उनके पीछे जीवित समझ मौजूद है। और सारे धर्म, सारे ग्रंथ, सारा अध्यात्म उसी जीवित सत्य की तरफ इशारा कर रहे हैं, जिसे खोलने की, जिसे जीवित करने की चाबी आप खुद हो। आपकी वो स्थिति जहाँ पूरी तरह भीतर से और बाहर से आप जीवित हो, आपके भीतर और आपके बाहर पूरी तरह फोकस्ड, ध्यानस्थ, अंदर और बाहर पूरी तरह प्रकाशित, पूरे होश में जागरूक। अभी हम जैसे हैं, हम चीज़ों को पूरी तरह नहीं देख पाते, हम चीज़ों को टुकड़ों में देखते हैं। जिस पल हम चीज़ों को उनकी पूर्णता में देख सकेंगे, तभी सत्य क्या है, उसका रहस्य क्या है, सत्य की सुंदरता कैसी है, यह हमें अनुभव हो पाएगा। जागरूक हो जाइए, हर पल क्षण क्षण होश में रहिए और ध्यान से वास्तविक क्या है, क्या है जो सच में है, चीज़ों को उनकी पूर्णता में, उनकी पूरी सच्चाई क्या है, उसे देखने का प्रयास करें और उसके पार हो जाए।
तो हमारा मन और हृदय इन परेशानियों से, इस जाल से मुक्त हो सकता है। जो जाल आपके मन को जकड़ के बैठा है, आपके हृदय पर उसका कब्जा है। इंसान खुद अपने बनाए जाल में फंसा हुआ है, तो कैसे हम इस जाल से मुक्त हो पाएंगे? कैसे हमारा मन, हमारा हृदय इस पीड़ा को पार करेगा? कैसे इससे मुक्त हो पाएगा? आप लोगों में से कई लोगों में पहले से ही प्रत्याशा है, पूर्वानुमान है। आपने मेरे बारे में एक विशेष प्रकार की सोच बनाई है। आप में से कई लोग उत्तेजित हैं। आप में से कई लोग प्रेरणा पाना चाहते हैं। आप में से कई लोग कोई प्रक्रिया चाहते हैं जिसका अनुकरण आप करना चाहते हैं। आप कोई सिस्टम चाहते हो जिसे आपको फॉलो करना है। और आप में से कई लोग समझते होंगे कि मैं भारत से आया हूँ एक गुरु की तरह। मुझे आप धर्मगुरु, कोई वक्ता या बाकी भारतीय गुरु जो समय-समय पर यहाँ आते रहे हैं, वैसा कोई महान गुरु मत समझ लेना। ना ही आपको यह सोचना है कि मैं भारत से हूँ और आपको भगवान पर, ईश्वर पर बड़े-बड़े प्रवचन दूंगा, बड़ी रसपूर्ण बातें आपको बताऊंगा जिसे सुनकर आपको मज़ा आए। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं कोई यहाँ फिलॉसफी झाड़ने नहीं आया हूँ, ना ही मैं कोई सिद्धांत का प्रसार प्रचार करने आया हूँ और ना ही मैं तुम्हें कुछ मानने या ना मानने को कहूँगा। मुझ पर विश्वास करो या मेरा कहना मान लो, बिना सोचे समझे मेरा अनुकरण करो, ऐसा भी मैं तुमसे नहीं कहता। क्योंकि किसी चीज़ को मान लेना, किसी चीज़ पर यूं ही विश्वास कर लेना सत्य को पाने के बीच बहुत बड़ी बाधा है। तो यहाँ हम सब मिलकर एक साथ, आप और मैं दोनों साथ-साथ चलेंगे और जीवन में हमारे भीतर और बाहर क्या चल रहा है साथ मिलकर हम देखेंगे, परीक्षण करेंगे। हम देखेंगे कि जीवन का, आपका और मेरा सत्य क्या है, सच क्या है। आपको कोई कल्पना नहीं करनी है।
आपको पूरी कोशिश करनी है कि आप वास्तविकता को देख सके। हम सब मिलकर वार्तालाप करेंगे। हम सब एकजुट होकर जीवन के रहस्य को, हमारी समस्याओं को, परेशानियों को समझने की कोशिश करेंगे। और इसके लिए आपके पास चीज़ों को सही सही देखने और परीक्षण निरीक्षण करने की क्षमता होनी चाहिए। और आपको समझना होगा कि ध्यान क्या है और किसी चीज़ पर पूर्ण ध्यान देना क्या होता है और कैसे किया जाता है। साथ ही साथ हमें पक्षपात, हमारी पूर्व धारणाएँ, हमने अब तक जो भी विश्वास किया है, हमने जो भी पहले से मान लिया है, इन सारी बातों से हमें मुक्त होना पड़ेगा। हमारी सारी अतीत की मान्यताएँ हमें भुला देनी होगी। आज तक जो भी आपको लोगों ने या समाज ने भगवान के बारे में, सत्य के बारे में बताया है, या आपने किताबों से, ग्रंथों से, अपने परिवार से, दोस्तों से या गुरुओं से सुना है, वो सब आपको भूल जाना होगा। आपको अतीत से जो आज तक आप ज्ञान सीखते आए हो, सब भुलाना होगा। आपको भूलना होगा कि आप हिंदू है या मुस्लिम या क्रिश्चियन या कोई वैज्ञानिक है या राजनेता। अपनी कोई भी पहचान को इसमें मत घुसाना। बस इसे समझ लो कि हम सब साधारण इंसान हैं, मनुष्य है और हम सब एक ही है। हमें इस तथ्य को देखना होगा, समझना होगा। और जब हम सब मिलकर इसे जिम्मेदारी के साथ करते हैं तो ही हम मौलिक वार्तालाप कर पाएंगे, जिससे बदलाव आ सके, जिससे हमारा जीवन बदल सके।